देखिए, कोई भी ट्रेड लेने से पहले आप मार्केट को लेके एक व्यू बनाते हो कि मार्केट कहाँ पे जा सकता है। अब उस व्यू के अकॉर्डिंग आप मार्केट में पोजीशन बनाते हो। आपका व्यू है कि मार्केट ऊपर जाएगा, मार्केट बुलिश रहेगा, तो आप उस तरह की पोजीशन बनाओगे। वहीं पे अगर आपका व्यू है कि मार्केट नीचे जा सकता है, मार्केट गिर सकता है, तो आप उसके अकॉर्डिंग पोजीशन बनाते हो। तो मतलब आप एक व्यू बनाते हो और उस व्यू के अकॉर्डिंग आप ट्रेड लेते हो, that could be bullish और बेरिश, ये आपके व्यू पे डिपेंड करता है। अब मान लीजिए आपका व्यू है वो सही हो जाता है, मान लीजिए आपका व्यू है कि मार्केट ऊपर जाएगा और आपका व्यू है ये सही हो जाता है और मार्केट ऊपर जाता है, तब तो आपको प्रॉफिट होगा। लेकिन अगर आपका व्यू गलत हो जाता है तो फिर आपको लॉस होगा और यहीं पे ये इक्वेशन है ये बिगड़ जाती है कि व्यू अगर सही हुआ तब तो प्रॉफिट हो रहा है, लेकिन व्यू अगर गलत होता है तो फिर मुझे लॉस हो रहा है। तो अगर यहाँ पे एक ऐसी स्ट्रेटजी हमें मिल जाए जिसमें अगर व्यू सही हो तब तो मुझे प्रॉफिट हो, लेकिन अगर मेरा व्यू गलत हो जाए तो मुझे किसी तरह का कोई लॉस ना हो, ऐसी अगर स्ट्रेटजी कोई मिले तो फिर बात बने। So hello everyone, this is Satpal and you are watching Option Sailor. और आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ एक ऐसी स्ट्रेटजी शेयर करने वाला हूं जिसमें अगर मार्केट ऊपर जाता है तो आपको प्रॉफिट होगा। ये स्ट्रेटजी है ये बुलिश इन नेचर होने वाली है कि अगर मार्केट ऊपर गया तो आपको प्रॉफिट होगा और अगर मार्केट नीचे जाता है, आपका व्यू है ये गलत हो जाता है, तो आपको किसी तरह का कोई लॉस नहीं होगा। और ये कोई क्लिकबेट नहीं है, अगर आप थंबनेल देख के आए हो तो जो थंबनेल में मैंने बताया है वही कंटेंट आपको यहाँ पे मिलेगा। तो आज इस वीडियो में मैं आपके साथ ये स्ट्रेटजी शेयर करूंगा। तो चलिए अब मैं बहुत ज़्यादा लंबा इस वीडियो को नहीं खींचता हूँ, बिना टाइम वेस्ट के आपको सीधा स्क्रीन पर लेकर चलता हूँ और ये प्रैक्टिकली करके दिखाता हूँ। तो देखिए ये मैं आपको स्क्रीन पे ले आया हूँ और यहाँ पे अब मैं आपको दिखाता हूँ कि ये स्ट्रेटजी क्या है। तो देखिए अभी जून की सीरीज चल रही है और मार्केट ट्रेड कर रहा है 18500 पे। 18500 है, ये एट द मनी का लेवल है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया ये स्ट्रेटजी है ये बुलिश इन नेचर है, मतलब अगर मार्केट ऊपर जाएगा तो आपको प्रॉफिट होगा। तो आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको एक लोट फ्यूचर्स का बाय कर लेना है जो कि ट्रेड कर रहा है ऑलमोस्ट 18650 पे। तो इसका एक लोट आपने बाय कर लिया। तो आपने क्या किया है, एक फ्यूचर्स को बाय कर लिया। अब क्या होगा, अगर मार्केट ऊपर जाता है तो आपको प्रॉफिट होगा, अगर मार्केट नीचे जाता है तो आपको लॉस होगा। आपका प्रॉफिट है ये भी अनलिमिटेड है और आपका लॉस है ये भी अनलिमिटेड है। तो ये आपने एक नेकेड फ्यूचर को बाय किया है। अब आपको क्या करना है, 18500 जहां पे मार्केट ट्रेड कर रहा है यहां का एक पुट ऑप्शन बाय करना है, जो एट द मनी है वहीं का एक पुट ऑप्शन आपको बाय करना है। तो 18500 का अगर आप एक पुट ऑप्शन बाय करते हो 135 रुपीज़ में, तो आप देखिए ये आपका पे ऑफ चार्ट बनता है। अब अगर मार्केट ऊपर जाता है तब तो आपको प्रॉफिट होगा और अगर मार्केट नीचे जाता है तो आपको लॉस होगा। लेकिन जब आपने प्लेन फ्यूचर बाई कर रखा था वहां पे आपका लॉस था वो अनडिफाइंड था और यहाँ पे आपका लॉस है ये थर्टीन थाउजेंड रुपीज़ का है, मतलब आपने लॉस को कैप कर दिया है। अब अगर मार्केट नीचे आता है तो आपका मैक्सिमम लॉस तेरह साढ़े तेरह हज़ार रुपये का है, इससे ज़्यादा का लॉस आपको नहीं होगा। तो लॉस को आपने कैप कर दिया है और मार्केट जैसे जैसे ऊपर जाएगा वैसे वैसे आपको प्रॉफिट होगा। आपका प्रॉफिट है वो अभी भी अनडिफाइंड है। तो ये आपका पे ऑफ चार्ट बनता है। मैंने आपको बता दिया कि लॉस को आपने कैप कर दिया है और मार्केट ऊपर जाता है तो आपको अनडिफाइंड प्रॉफिट होगा। अब यहाँ पे आप देखिए, पिछला जो मैंने वीडियो बनाया था जिसमें मैंने आपके साथ सिंथेटिक पोजीशंस क्या होते हैं वो बताया था मैंने। तो अगर आपने वो वीडियो देखा है या आपको वैसे भी पता है, इस चीज़ की नॉलेज है, तो आप यहाँ पे ये आर्ग्यू कर सकते हो कि मैंने जो ये ट्रेड बनाया है ये बेसिकली मैंने एक कॉल ऑप्शन को ही बाई किया है। मैंने एक एट द मनी के कॉल ऑप्शन को बाई कर लिया है। अगर उसको मैं बाई करता हूं तो भी इसी तरह का पे ऑफ चार्ट बनेगा। और मैंने आपको क्या बताया था लास्ट वीडियो में कि सिंथेटिक वे में कॉल बाई करने का तरीका क्या है, फ्यूचर को बाई करके और पुट को आप बाई कर लीजिए। सेम चीज़ मैंने यहाँ पे की है, तो इस वजह से मैंने यहाँ पे सिंथेटिकली एक कॉल ऑप्शन को बाई कर दिया है। तो आप बोलोगे कि यहाँ पे आप एक कॉल ऑप्शन को भी बाई कर सकते हो, आपने इसको क्यों बाई किया है? तो देखिए, मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया था कि एक्सपायरी डे पे आपको किस तरह से ट्रेड करना चाहिए। वहाँ पे भी ये कमेंट बार बार आया था कि मैं एक कॉल ऑप्शन को भी तो बाई कर सकता हूँ, इस तरह से मुझे क्यों ट्रेड करना है कि फ्यूचर को बाई करके मैं पुट को बाई करूँ, उससे बेटर है कि मैं एक कॉल ऑप्शन को बाई कर लूँ। तो देखिए, यहाँ पे मैं आपको ये क्यों रेकमेंड कर रहा हूँ, इसके पीछे आपको क्या एज मिलती है उसको आप समझने की कोशिश कीजिए। देखिए, ये स्ट्रेटजी मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ, अगर आप कॉल ऑप्शन को बाई करते हो, आपका व्यू है कि मार्केट ऊपर जाएगा और आप एक कॉल ऑप्शन को बाई करते हो, तो अगर आपका व्यू सही होता है तब तो आपको प्रॉफिट होगा, लेकिन अगर आपका व्यू गलत होता है तो आपको लॉस होगा। और क्योंकि आपने कॉल ऑप्शन को बाई किया है तो आप उसको रोल ओवर भी नहीं कर सकते। रोल ओवर आप सिर्फ बेची हुई पोजीशंस को कर सकते हो, आप जब ऑप्शन को खरीद के काम करते हो तो आप उसको रोल ओवर नहीं कर सकते। तो जब आप कॉल ऑप्शन को बाई करते हो और आपका व्यू गलत होता है तो आपके पास सिर्फ एक ही ऑप्शन रह जाता है कि मैं उस लॉस को बुक कर लूं। लॉस को बुक करने के अलावा आपके पास और कोई ऑप्शन नहीं रहता है। और यहाँ पे मैं कॉल ऑप्शन को बाई ना करके और ये सेटअप इसीलिए बना रहा हूँ ताकि अगर मेरा व्यू सही हो तो मुझे प्रॉफिट हो और मेरा व्यू गलत हो तो मुझे ये लॉस नहीं लेना है, इसको मैं हटा सकूँ। और इसको मैं किस तरह से हटा सकता हूँ वो मैं आपको बताता हूँ। तो देखिए, ये सेटअप मैंने क्यों बनाया है, सबसे पहले मैंने आपको ये बता दिया है कि कॉल ऑप्शन को बाई ना करके और मैंने ये सेटअप क्यों बनाया है। ये आपके उस सवाल का भी जवाब है कि सिंथेटिक पोजीशन को कोई भी आदमी ट्रेड क्यों करेगा जबकि वो आउटराइट मार्केट में वो पोजीशन बाई या सेल कर सकता है। तो सिंथेटिक वे में ट्रेड करने का एक बेनिफिट ये भी है। तो इस स्ट्रेटजी में आप देखिए, अगर मार्केट ऊपर गया तो मुझे प्रॉफिट होगा। मान लीजिए मार्केट नीचे जाता है तो देखिए मेरा लॉस कितना है, ऑलमोस्ट साढ़े तेरह हज़ार रुपये का मेरा लॉस है। तो मैं क्या कर सकता हूँ, तो यहाँ पे आप देखिए, अगर मार्केट नीचे जाता है तो आपने जो फ्यूचर बाई किया है इसमें आपको लॉस होगा। क्यों? क्योंकि आपने फ्यूचर बाई कर रखा है। अब अगर मार्केट नीचे जाता है तो आपका व्यू ही गलत हो रहा है तो आपको फ्यूचर में लॉस होगा।
तो फ्यूचर में आपको लॉस होगा, लेकिन जो पुट ऑप्शन आपने बाई किया है इसमें आपको प्रॉफिट होगा। जैसे जैसे मार्केट गिरेगा वैसे वैसे पुट ऑप्शन में आपको प्रॉफिट होगा। और वहीं पे अगर मार्केट ऊपर जाता है तो फ्यूचर में मुझे प्रॉफिट होगा, लेकिन पुट ऑप्शन है इसमें मुझे लॉस होगा। तो ये बहुत बेसिक सी चीज़ है, मैं अज्यूम कर रहा हूँ कि आपको पता होगा कि मार्केट ऊपर गया तो फ्यूचर में प्रॉफिट होगा और नीचे गया तो पुट ऑप्शन है उसमें प्रॉफिट होगा। तो अब मान लीजिए मेरा व्यू गलत हो जाता है और मार्केट नीचे जाना शुरू कर देता है, तो यहाँ पे अब मैं क्या करूँगा, जब मार्केट नीचे जाएगा तो फ्यूचर में मुझे लॉस आएगा और पुट ऑप्शन है इसमें मुझे प्रॉफिट आएगा। तो आपको क्या करना है, आप इस स्ट्रेटजी में बैठे रहिए। मतलब अगर मार्केट आपके अगेंस्ट भी जाता है तो भी आपको कुछ नहीं करना है, इस स्ट्रेटजी में आप बैठे रहिए, मार्केट को नीचे गिरने दीजिए। और जब एक्सपायरी डे आए, मतलब यहाँ पे एक्सपायरी डे कब है, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जून को, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जून तक आप वेट कीजिए, या तो मार्केट ऊपर जाएगा, ऊपर गया तो आप प्रॉफिट लेके निकल सकते हो, आपको प्रॉफिट होगा। और अगर मार्केट ऊपर ना जाके और नीचे चला जाता है तो ट्वेंटी नाइन्थ जून को आप देखिए मार्केट कहाँ पे है। लेट से मार्केट नीचे गिर जाता है और 18,000 के लेवल पे पहुंच जाता है, तो मार्केट नीचे गिर गया है, दैट मीन्स फ्यूचर में आपको लॉस हो रहा है, फ्यूचर में आपको ऑलमोस्ट 500-600 पॉइंट का लॉस हो रहा है, लेकिन जो आपने पुट ऑप्शन बाई किया है इसमें आपको प्रॉफिट हो रहा होगा। तो आपको क्या करना है, आपको पुट ऑप्शन में जो प्रॉफिट हो रहा है इसको बुक कर लेना है और फ्यूचर जो आपने बाई किया था इसको रोल ओवर कर देना है अगली सीरीज में। इससे क्या बेनिफिट मिलेगा कि आपको पुट ऑप्शन में प्रॉफिट हो गया, वो तो आपने लेके अपने पॉकेट में डाल लिया, और फ्यूचर्स में जो आपको लॉस हुआ था उसको आपने रोल ओवर कर दिया अगली सीरीज में, मतलब उस लॉस को आपने लिया नहीं है, आपने फ्यूचर को रोल ओवर कर दिया। रोल ओवर करने से मेरा मतलब क्या हो गया कि जून की सीरीज का जो फ्यूचर था उसको आपने जुलाई में शिफ्ट कर दिया। अब आपने जो फ्यूचर बाय किया है वो जुलाई सीरीज का है, मतलब आपने मार्केट से एक मंथ और ले लिया। और अगर जुलाई में मार्केट वापस ऊपर आता है तो आपको जो भी लॉस हुआ था फ्यूचर में जून में वो सारा का सारा रिकवर हो जाएगा और पुट ऑप्शन में आप ऑलरेडी प्रॉफिट बुक कर चुके हो। तो इस वजह से ये स्ट्रेटजी है, ये एक नो लॉस स्ट्रेटजी है, लेकिन करनी ये आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी में ही है। मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि निफ्टी में आप इस चीज़ को कीजिए, क्योंकि निफ्टी है वो हमेशा के लिए नीचे नहीं गिर सकती। टेम्परेरीली निफ्टी है वो नीचे जा सकती है, लेकिन एक टाइम के बाद वापस मार्केट ऊपर उठेगा। जो मार्केट होता है उसका इनहेरेंट नेचर होता है वो बुलिश होता है, at the end of the day market को जाना ऊपर ही है। तो मार्केट जब गिरता है, मार्केट की गिरावट से कभी भी आपको डरना नहीं चाहिए। अगर मार्केट गिरता है, आपका व्यू गलत होता है, तो पुट ऑप्शन है, इसमें आपको प्रॉफिट होगा, इस प्रॉफिट को आप बुक कर लीजिए और फ्यूचर जहां पे आपको लॉस हो रहा था इसको रोल ओवर कर दीजिए अगले मंथ में। और अगले मंथ में अगर मार्केट ऊपर आता है वापस तो आपको जितना भी लॉस हुआ था फ्यूचर में लास्ट मंथ वो सारा का सारा रिकवर हो जाएगा और पुट ऑप्शन में आप ऑलरेडी प्रॉफिट बुक कर चुके हो। तो याद रखिए, पुट ऑप्शन में आपने ऑलरेडी प्रॉफिट बुक कर लिया है और फ्यूचर को आपने रोल ओवर कर दिया है।
मान लीजिए आपने जुलाई में रोल ओवर कर दिया और जुलाई में भी मार्केट वापस ऊपर नहीं गया और जुलाई में भी नीचे ही गिर रहा है, तो आपको क्या करना है, आप जैसे रोल ओवर करते हो फ्यूचर्स को तो इस पुट ऑप्शन में तो आपने प्रॉफिट बुक कर लिया, लेकिन जैसे ही आप इसको रोल ओवर करोगे, जो फ्यूचर है इसको जैसे ही आप जुलाई में रोल ओवर करोगे तो वहां पे एक और पुट ऑप्शन बाय करना है। The moment you roll over the position in futures, आपको एक पुट ऑप्शन अगेन बाय करना है। और लेट से जुलाई में भी मार्केट ऊपर ना आके और नीचे जाता है तो उस टाइम पे आपने जो पुट ऑप्शन बाय किया होगा उसमें आपको प्रॉफिट होगा और फ्यूचर में आपको तब भी लॉस होगा। तो आपको क्या करना है, जो दूसरी बार आपने पुट ऑप्शन बाय किया है उसमें अब आप प्रॉफिट को बुक कर लीजिए और जो अपना फ्यूचर है इसको आप रोल ओवर कर दीजिए अगले मंथ में। मतलब जब तक आपको फ्यूचर में प्रॉफिट ना हो तब तक उसको आप रोल ओवर करते रहिए और पुट ऑप्शन जो आप बाय कर रहे हो इसमें आप प्रॉफिट बुक करते जाइए। पहले आपने जून में बाय किया और अगर जुलाई में भी मार्केट गिरता है तो जुलाई के पुट ऑप्शन में भी आपको प्रॉफिट होगा, वो भी आप बुक कर लीजिए और अपने फ्यूचर को आप रोल ओवर करते जाइए। और इवेंचुअली होगा क्या, जब मार्केट वापस रिवर्स होके ऊपर आएगा तो फ्यूचर में आपको जितना भी नोशनल लॉस हो रहा है वो सारा का सारा आपका रिकवर हो जाएगा और पुट ऑप्शन में आप ऑलरेडी प्रॉफिट बुक कर चुके हो। तो ये स्ट्रिंग अगर दो महीने, तीन महीने या लेट से पाँच महीने भी चलती है, हालांकि इतना लंबा होगा नहीं, लेकिन आप एक्सट्रीम मान के चलिए लेट से पाँच महीने हो गए हैं और पाँच महीने से निफ्टी लगातार गिर रहा है, तो यहाँ पे आप क्या कर रहे हो, आपने फ्यूचर को पाँच बार रोल ओवर किया है और पाँच बार आपने पुट ऑप्शन बाई किया है। तो अब आप देखिए सिक्स मंथ में मान लीजिए निफ्टी वापस रिवर्स होता है, तो यहाँ पे आप देखिए पांच बार आप पुट ऑप्शन में प्रॉफिट बुक कर चुके हो और इवेंचुअली जब निफ्टी वापस रिवर्स होगा तो फ्यूचर में आपका जितना भी नोशनल लॉस है वो सारा रिकवर हो चुका होगा। तो यहाँ पे पुट ऑप्शन में जो आपने प्रॉफिट बुक कर लिया है वो आपका प्योर प्रॉफिट हो गया, क्योंकि फ्यूचर में आपका लॉस सिर्फ नोशनल था और जैसे मार्केट रिवर्स हुआ वो सारा लॉस चला गया। तो जो लॉस आपको पेपर पे दिखाई दे रहा था फ्यूचर्स में वो एक्चुअल लॉस नहीं था, वो नोशनल लॉस था और मार्केट के रिवर्स होते ही और वो लॉस है वो वहां से चला गया। लेकिन पुट ऑप्शन में जो आपने प्रॉफिट बुक किया है वो आपका एक्चुअल प्रॉफिट था, उस प्रॉफिट को आप अपने पॉकेट में डाल चुके हो। तो पुट ऑप्शन में जो भी आप प्रॉफिट बुक कर रहे हो ये आपका प्रॉफिट है। तो यहाँ पे इस strategy में मेरा जो प्रॉफिट है वो असल में हेजिंग से है। मतलब अगर मेरा व्यू सही होता है तब तो मैं प्रॉफिट लेके निकल जाऊंगा, फिर तो मुझे कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर मेरा व्यू गलत होता है तो जो पुट ऑप्शन मैंने बाई किया है, देखिए कोई भी आम ट्रेडर है वो क्या सोचेगा कि ये जो पुट ऑप्शन बाई किया है ये मैंने हेजिंग के लिए बाई किया है। अब मैं चाहता हूँ मार्केट ऊपर जाए, मार्केट नीचे ना गिरे। तो देखिए ऑब्वियसली अगर मैं ट्रेड ले रहा हूँ तो मैं भी यही चाहूँगा कि मार्केट ऊपर जाए, लेकिन अगर मार्केट नीचे जा रहा है तो भी मेरे लिए एक फेवरेबल चीज़ ही है। मार्केट नीचे जाएगा तो पुट ऑप्शन में मुझे प्रॉफिट होगा और मुझे पता है कि फ्यूचर में जो लॉस हो रहा है वो मेरा नोशनल लॉस है, उसको मैं बुक नहीं करूंगा, उसको मैं रोल ओवर कर दूंगा अगली सीरीज में।
तो अगर मार्केट नीचे गिरता है तो किसी को भी देखने में ये लग सकता है कि यहाँ पे लॉस हो गया है, मार्केट मेरे अगेंस्ट आ गया है, लेकिन असल में वो भी आपके लिए एक फेवरेबल चीज़ ही है। क्यों? क्योंकि पुट ऑप्शन में आपको प्रॉफिट हो रहा है, वहाँ पे आप प्रॉफिट को बुक कर रहे हो और फ्यूचर है उसको आप रोल ओवर कर रहे हो। तो अगर आप इस स्ट्रेटजी को अपनाते हो तो मार्केट ऊपर जाएगा तो आपको प्रॉफिट होगा, मार्केट नीचे जा रहा है तो भी इवन आपको प्रॉफिट ही हो रहा है। लेकिन यहाँ पे जो आपको लॉस दिखाई दे रहा है ये सिर्फ यहाँ देखने के लिए है। अगर इस स्ट्रेटजी को आप फॉलो करते हो तो आप अपने लॉस को इस तरह से मिटिगेट कर सकते हो या हटा सकते हो कि जैसे जैसे मार्केट गिरे आप पुट ऑप्शन में प्रॉफिट बुक करते जाइए और फ्यूचर में जो आपको लॉस हो रहा है उसको आप रोल ओवर करते जाइए अगली सीरीज में। और इवेंचुअली जब मार्केट वापस ऊपर उठेगा तो आपका फ्यूचर में जो लॉस था वो सारा जा चुका होगा और पुट ऑप्शन में आप ऑलरेडी प्रॉफिट बुक कर चुके हो। चलिए, तो ये है वो स्ट्रेटजी जो मैं आपको बताना चाह रहा था। यहाँ पे आप देखिए, अगर आपका व्यू सही होता है तो आपको प्रॉफिट होगा, सेम मंथ में आपको प्रॉफिट हो जाएगा। लेकिन अगर आपका व्यू गलत होता है तो आपने जो हेजिंग बाई की है उसमें आपको प्रॉफिट हो रहा है, तो उस प्रॉफिट को आप लेते जाइए और फ्यूचर जहां पे आपको लॉस हो रहा है उसको आप रोल ओवर करते जाइए और इवेंचुअली जब मार्केट वापस ऊपर आएगा तो आपका जितना भी लॉस है फ्यूचर में वो सारा का सारा आपका रिकवर हो जाएगा और पुट ऑप्शन में आप ऑलरेडी प्रॉफिट बुक कर चुके हो। तो इस वजह से ये स्ट्रेटजी है, ये एक नो लॉस स्ट्रेटजी है और इसीलिए मैंने वो वीडियो बनाया था जहां पे आपको सिंथेटिक पोजीशंस बताई थी कि सिंथेटिक पोजीशन क्या होती हैं और उसका यूज़ क्या है, वो इस वीडियो में मैंने आपको बता दिया है। देखिए यहाँ पे अगर मैं कॉल ऑप्शन को बाय करता प्लेन और मार्केट मेरे अगेंस्ट जाता तो मैं कुछ भी नहीं कर सकता था सिवाय लॉस को बुक करने के। अगर मैंने कॉल ऑप्शन बाय कर लिया है और मेरा व्यू गलत हो गया है तो मैं कॉल ऑप्शन को रोल ओवर नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि मैंने एक नेट डेबिट मार्केट को पे किया है। हम उन्हीं पोजीशंस को रोल ओवर कर सकते हैं जहां पे हम एक नेट क्रेडिट रिसीव करते हैं, लेकिन अगर हम मार्केट को डेबिट पे कर रहे हैं तो फिर हम उसको रोल ओवर नहीं कर सकते। तो अगर प्लेन कॉल ऑप्शन आप बाय करते हो और आपका व्यू गलत हो जाता है तो आपके पास और कोई ऑप्शन नहीं रहता है सिवाय उस लॉस को बुक करने के। लेकिन यहाँ पे अगर मार्केट मेरे अगेंस्ट जाता है तो भी ये एक फेवरेबल मूव ही है, क्योंकि जो मैंने हेजिंग बाई की है उसमें मुझे प्रॉफिट हो रहा है। तो चलिए इस तरह से सोच समझ के आप ट्रेडिंग किया कीजिए, सारे परमुटेशन कॉम्बिनेशन देखिए, आप देखिए किसी भी ट्रेड को कितने तरीके से लिया जा सकता है और कहाँ पे क्या एज मुझे मिलती है, और उसके बाद आप डिसाइड कीजिए कि आपको किस तरह से ट्रेड लेना है। जैसे मेजोरिटी लोग करते हैं, जैसे 99% लोग ट्रेड ले रहे हैं, अगर आप भी उसी तरीके से लोगे तो आपका रिजल्ट भी वही होने वाला है जो बाकी के 99% का है। तो आपको थोड़ा सा डिफरेंट होकर चीज़ों को करना है। इस तरह से जैसे मैंने आपको बताया है इस तरह से आप चीज़ों को देखना शुरू कीजिए। मैं आपको ये नहीं बोल रहा हूँ आप जाके कल से मार्केट में ट्रेड करना शुरू कर दीजिए, लेकिन आप चीज़ों को समझना शुरू कीजिए। इससे क्या होगा, आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे और धीरे-धीरे एक कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा जो आपकी ट्रेडिंग में काम आएगा। तो चलिए अब आज के इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। Thank you so much for watching the video. I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो मेक श्योर आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। This is Satpal signing off.